कर्मा जो जैसे जैसे लोग धम को अपने जीवन में अपने जीवन को सुख़द बनाने के लिए धाल सके वैसे वैसे लोगों ने धम के अंदर जीने की पदती बनाते चले हैं जहां बहुत ज्यादा ठंड होती है वहां ठंड के साथ से वो उसको यहां शॉप है अखलो है वहां वहां है वाट शॉप हैं शॉप को देखेंगे यहां कर्मा पा का फोटो है तो वो साखाएं सारी ब्रांच बंती चली गए और जितने भी धमके लोग हैं सब आपस में एक हैं तिबबत पहाडों का बहुत बड़ा एरिया है और वहाँ अलग-अलग तरह के गुरू हैं और उन गुरूओं का सब को सिखाने का तरीका लग-बग पूरे विस्व में वही है जो फिलोसफी भगवान बुद्ध ने दी है थोड़ा सा इसमें जैसे ठंड बहुत जादा होती है तो वो अपने सरीर की एक्साइज करने के लिए उन्होंने कुछ चीजे बना ली है जिसमें एक लेट के जिसको वियायाम बोलते हैं ये जो योग होता है जिसको हम सूरे नमस्कार बोलते हैं ये वहीं से आया हुआ है बिसिकली ठंडे लोगों ने ही इसको डवलप तिया है ताकि फरी का movement होता रहे और इसके अलावा जो वो movement है, हाथ से हिलाते रहते हैं जिसने कि हाथ का ब्रेट का सर्कुलेशन चलता रहे इसके अलावा जो माला है वो हाथ से चलते रहते हैं ताकि hands का movement माइनस टेंपरचर होता है वहाँ, तो हाथ की मुवमेंट लगता चलती रहे, इसके अलावा वो लगता परिक्मा करते हैं, धम चक्क के रूप में चक्क लगाते हैं, इसलिए ताकि उनकी पैर और घुटनों में ब्लड का सर्कुलेशन मुवमेंट चलता रहे और वो लोग ज इतनी भी जानवरों की मुद्राओं की चीजे हैं, वो सब प्राक्रती रूप से ली गई हैं, देखें कितना खुब्सूरत यह कलाकिर्ती है, उपर शेर है और नीचे इसमें एक जानवर है, और यह बहुत बढ़िया बुद्ध बिहार है, आप बॉद गया आएं तो बिहार इंडिया धन्यवाद झाल